सुबह का भूला अगर साम को घर वापस लोट आता है तो उसको भूला नहीं कहते अगर सुबह का भूला एक सरवाद दो सरवाद घर वापस आता है तो ना ही उसको वक्त सुईकार करता है और ना ही सायद अपने अपने भटकते हुए भूले रूपी मन को सही समय पर अपने लक्ष रूपी घर के अंदर वापस ले आओ Think about it मेरी बातों पर विचार जब सही समय मिले आपको तब जरूर करिएगा नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा भाग 30 के बारे में अब तक प्रिवेस पार्ट जितने भी अप्लोड हुए हैं अगर आप उसके नोट्स बना रहे हैं या फिर अपनी बुक में हालेट कर रहे हैं तो प्लीज उसका रिविजन जरूर करन तो फ्रेंड आज हम बात करेंगे पेज नमबर 89 के बारे में तो इसमें क्या के इंपर्ट पॉइंट है केवल उतना ही देखेंगे हम लोग जो हम को पढ़ना हैं देखें इमपर्टिन पॉइंट सब कुछ है आपका एक्सपिरेंस कुछ और कहेगा मेरा एक्सपिरेंस कुछ और कहेगा वर्मा जी का कुछ और तो देखिए इस बुक में एक एक लाइन जो दी गई है जो मैंने हालेट नहीं करी है वो भी एक्साम के पॉइंट विसे इंपारेंट है लेकिन बहुत के चक्कर में हम कुछ भी नहीं पढ़ते हैं हो तो बहुत हो वरना कुछ ना इस के चक्कर में कुछ पढ़ी नहीं पाते तो जो वो कुछ है कुछ को समयटते हुए कम से कम इतना तो पढ़ो मेरा टार्गेट यह है कि एस फॉर एक्जांपल जिसको छोड़ा सब्सक्राइब को आपको एक्जांपल देना चाहूंगा जैसे आपने कहीं पर मैंत करने गए सरक को स्टार्टी में काफी अच्छ लगे ठीक है उनके एक दू कुश्चन का पैटन को समझनी आया उनने नंबर सिस्टम चलाया चैंज करते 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 आपका एक साल निकल गया और वहीं सेंटर पे पहले वाले सेंटर में बच्चा पढ़ता था उसका सेलक्शन हो गया तो इस बात को दियान रखिए देखिए सबका एक्सप्रेंस अलाला होगा हो सकता कि कई किताब हमको पसंद ना आए तो ऐसा न आम रहे कहने की काम आईगे अगर आप एक्साम काका पसे बרहुत की कद़े रहे हैं आप लोग कसी पोलिस पूस्ट में का सब चाह सब पर सब सकत्या लोगように मार्क करिके मेरी सब्सक्राइब बड़ी असानी से मिल जाएगी है अगर ना मिले तो फिर मजबूरन आप एक काम करना कि इस बुक का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शिंस बॉक्स में दे दूंगा चाहें तो लेकिन पहले मार्ट करना दुकांदर को बोल देना लिखवा देना वो ले आएगा कर दो तब जाते उसे वहां से ले लिए दुकांदर से बहुत करोगे हफता भर वो लेगा उसके बाद आपके ने थी दोनों वर्ड एक्जाम में यूज कर सकता है इसकी सुरुवात किस ने करी थी इसकी सुरुवात की थी लॉड डलहौजी द्वारा देखें एक्जाम में ना लॉड से संबंधित कोशन एकना है जरू पूछेगा आपसे या तो पूछ लेगा लॉड कैनिंग के बारे में 1857 की घटना जो हुई थी वो किस के उस समय वाइपसर आइकन था यह पूछ लेगा आपसे तो आप यह याद अखना उसका नाम था लॉड कैनिंग और भी बहुत सारे रहे हैं जैसे लिंटन रहा है नॉर्ट ब्रुक रहा है डफ्रिन रहा है आपका ऐल गिन र और उसके बाद मैं को पता हो का यहां पर लॉड इर्विन के बारे में पढ़ लेना एक बार और लॉड आप मांट बेटन के बारे में पक्का बढ़ना लॉड मांट बेटन बहुत ही फेमस पर्शनलिटी है आपके एक्जाम के पाउंट आप यसे क्योंकि इसने जो सासन कर बादी दूंगा को सुभाष चंद्र बॉस ने कहा था यह कदन किसका था सुभाष चंद्र बॉस का पर्थम ओलंपिक पदफ विजयता भारते खिलाड़ी के डी जादव है और मुक्ति बोत के नाम से गजानन्द माधव को जाना जाता है जिब्रालिटर जल्ड़ मरुंध अफरीका को यूरोप से अलग करता है और विशाणू में लाइको प्रोटीन पाया जाता है डाउन सिंड्रोम से पीडित व्यक्ति में 47 गुण सुत्र होते हैं पर्थम एतिहासिक समराड चंद्र गुप्त मौर्य को माना जाता है और भारत में उपर आश्ट्रपती के चु नहुंदर में में पहीन कितने किलोमिटर होते हैं यह वनी sudah मेंatria कॉलमबस द्वारा की गई थी यह तो नाम है परसेनालिट्य के लिकिन कप करी गए थी यह तो नाम पूछे गा वेकतीगा यह पूछे का आप यह वर्स तो यह दिरत में करी गई थी 1492 में सूर्य उद्राय का देश बोलते हैं जपान को और अमरीका 6 अप्रेल 1917 में पर्थम विस्व युद्ध में सामिल हुआ था और जीवों के अवसेसों का आयू का पता कारवन 14 डेटिंग के द्वारा लगाया जाता है विस्व पिर्थवी दिवास कब मना जात है और लाला राजपत राय की मिर्थी साइमर कमिशन के विरोध रैली के नितत्व करते हुए पुलिस लाठी चार्ज में हुई थी आजय दिवगन की एक मोवी है भगत सिंग कभी भी टाइम मिले संड़ेगो तो प्लीज जरूर देखना उसको बहुत सारी चीजी आपके उ दच्छिन अंडबान और लगों अंडबान के बीच इस्तित है अबुल फजल अकबर के दरबार में थे तैयारी इतनी पुकता होनी चाहिए कि अकबर से संब्दित काफी सारी चीजे हैं आपको जो पता होनी चाहिए जैसे कि दास परता का अंत अकबर ने करा था 1562 में 1562 म यह भी एक्जामे के बर पूस्त है तो वह थी 1582 में और इलाई समवत की सुरुआज जो करी थी वह करी थी 1583 में इसी ने और जजिया कर समाप्त किसने करा था एक्जामे कई बार यह कोशन पूछा गया तो वह भी करा था अकबर ने लेकिन कब करा था बात करें वर्स की तो को अभी से 100% दिमाग को पड़ाई में लगा और रिवीजन करो ठीक है तो जो मैंने आपको बताई चीजे अगर आपको बुक है तो साइड में चीजे को लिख लो इसी बुक में लिख लो साइड में अकबर पर एक एरो बनाओ नीचे जो इस पेस होगा आपका बुक में उ संक्षिप नाम क्या उसका उसकी स्थापना एक्जाम में केवल एक ही इंपोरेंट है यूटी आई भारतिय यूनिट ट्रस्ट 1964 में इसकी स्थापना हुई भारतिय अलगुद्योग विकास बैंक इसको बोलते हैं CDB स्थापना हुई 1990 में भारतिय खाद्य निगम FCI 1965 में भ 1974 में छेत्रे ग्रामिड बैंक RRB 1975 में भारतिय रिजर्व बैंक RBI 1935 और आस्थे क्रेशी इत्त्रा ग्रामिड विकास बैंक इसको बोलते हैं नाबार्ड इसकी स्थापना हुई थी 1982 में आगे बढ़ते हैं पेज नुम्बर 90 पर बैटरी का धन दुरूव एनोड होता है और बोगोलिक कल्प के अनुसार प्राचिन प्रवत कौन सा है यह है आपका रावली टेस्ट ट्यूब बेबी कार्थ होता है ट्यूब में निसेचन और मैक महन रेखा भारत चीन की चीन को आपसमें क्या करती है डिवाइड करती है और लिए यह सब करती है यह सब क्या होती एकुख आझ मारे ब्रीचा को ओलती है यहाँ का पार करनी करते हमारे भारत वाले उसे हाक को पार करते चीनके वह भारत हो je यह एक रिखा और है अपका दूरेंट रिखा तो यह होते ही है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में इस्तित है और फोर्टी नैनवी Garda यूसे एबम कैनेडा के बीच में तो इम्पॉरेंट यह भी है आपके हिंड़न भी है मैगी नॉट भी है सत्रुभी बताय करो यह ऐसे कमेंट्स आते हैं काम की बाब बता तो उसमें फालतु वर्ड आप लोग एड़ कर देते हैं सोची जरा तो देखिए लुसेंट नीदी वाली बुक का रिविजन आपको पक्का करना है अगर बुक नहीं बढ़ी है तो इससे पहले उसको पड़े उसके कंप सबसे अधिक आवला में पाया जाता है और अब रख उत्पादक अगय ने देश कौन सा है यह आपका चीन गांधी जी चंपारन कृष्य कांदुलन से संबन दित हैं और उसके बाद गांधी जी परसनेल्टी काफी इंपाडेंट है चपपा चपा को बता होना चाहिए कब यह वापस आये थे 1915 में वापस आये और चंपारन सत्वाइब ने पहला करा था तो उसका उसका उनीस सत्राइब खेड़ा सत्ताइब निस एक तरह में और खिलाफत अंद्रों निस में ऐसे अंद्रों वापस लिए तो 1922 में चोरी चोला कांड हुआ था आपका और सबने सब्सक्राइब गांदी जी को गोली मारी गई थी 1948 में रही बात डेट की रही बात उसके मंत की तो वह आप मुझे भीजेंगे कमेंट बॉक्स में लिख कर गए बेसिक कोशन है आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले कोशन पर कि गोल करांथी का संबंद किस से होता है तो यह ह को मिलता है जमीन के अंदर से उस्टेम पर होता है काला इसको रिफाइं करा जाता है रिफाइन रिसकी होती है और देखका अबर सिवाजी में श्वाजी नेनाए तो यह हुआ तो 1950 में और रही बाद बैंक का राष्टिगान का बुआ था यह मुझे वीडिंग अब कमेंट बॉक्स में लिख करके जो भी कुशन में पूछ रहा हूं तो प्रीज मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मुझे कमेंट मुसका अंसर देंगे आपका अंसर आता है त नोग में क्या होता है कि उस सधान में जिं की कमी हो जाती है और आर्थिक सुलन के लिए तो ये हैं आपका समटी सूची से हानी ना हो पता चले हैं कि स्रेंडर लीग हो रहा है कोई पड़र इंचर लघाए या फिर माचिस की तिली लगाई और क्या वगा उससे नुखसान कितना नुखसान होग उसके बारे में कुछ सबसे प्राणी चालू परिस्क्रमण साला इसों बहुत है रिफाइनरी डिक बोई में वस्तित है और परसिद गिर्वन गुजरात में वस्तित है और बुड़ा पेश डैन्यूम नधी के तट पर बसा हुआ है कंपीटर साक्षरता दिवस दो अक्टूबर को मनाया जाता है और क्रिप्स मिशन के आगमन के समय भारत का बाइसरा कौन था उसका नाम था लौड लिन लिथे गू अब बात करते हैं वार के बारे में हिस्ट्री के वार काफी इंपरेंट वार है कौनसा वार कब हुआ था वो उन्हों का वर्स देखिए बिल्कों अलग है क्रीमय युद हुआ था 1854-56 वायस राय के संदी 1919 में टाइट टेनिक जो जहास्ता वो डूबा था कब 1912 में नैपोलियन की मिर्ट्व कभी थी 1821 में और बाल सेफिक क्रांती 1917 में और फ्रैंक वार्ट की संदी 1871 में अगर देखिए एक्जाम में आप से इसके चिन तो नहीं पूछता लेकिन एक्जाम में आप से बस यह पूछ लेता है कि टोटल कितनी रासी होती है दस ग्यारा बारा तेरा पता है आपको तो यह उतनी है टोटल मिला करके बारा देखते हैं कौन-कौन सी एक दो तीन चार 5 6 7 8 9 10 11 12 अब उसमें भी केवल इंपॉर्टिंट आपको अगर चिन पूछी लिया एक्जाम में जरोस से ज़्यादा घ्रह खराब होए आप लोगों के अगर इन केस तो आप से पूछे का कुम रासी का चिन क्या है तो वह आपका घड़ा वरश्यक का बिच्छो और मेस रा कर लेजिए अपने नोट्स में आगे बढ़ते हैं हम लोग दूरी के अनुसार यह लिस्ट आपको याद करनी है अब मंगल लाल क्यों होता है सुक्र को मॉर्निंग इवनिंग श्टार बोला जाता है जो भी इसके अन्य नाम है वह सब आपको मिलेगा उस बुक में से लुस किताब में से भठक रहे हैं तो अगर आपको पता हो गाना तो में यह नहीं दो लोग भटक रहे हैं किताब से कहीं और लोगि काम की चीज वो भी है अब एक लाग सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर इस चैनल पर है तो वह बस किसने किसी लोगी आपको आता है अच्छी बात है लेकिन यह कंपल सरी नहीं है कि वह सब को भी आता होगा पेज नमर 91 स्वेत करांती का संबंद दूगद उत्पादन से होता है चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जिनन ने किया था विटामिन सी गर्म होने पर क्या होता है नस्ट हो जाता है मात्मा गांधी के हत्या नातुराम गोट से ने करी थी कप करी थी 30 जनवरी 1948 को मात्मा ग जिनाव और रावी सिंद्य नदी की सायग नदी है और भारत में करकर रेखा उज्जैन सेहर से निकलती है नर्मदा नदी का उद्गम मैकाल पाहड़ी के अमर कटक चोटी से हुआ है और ताइवान देश का प्रणाम क्या है फार्मोसा है इंसांग ने हर्सवर्दन की सासन आंदोरन के परवर्तक कौन थी एनी बेसेंट पंजाब के राजा रंजी सिंग के राजधानी लाहूर थी और फिप्टीवन के में भारती नागरी के मूल करतवियों को दिखाया गया है रैफ्रीज एडिटर में खाद्य परजातों को ताया रखने के हेतु सुरक्षित होता है सेंटीगूर Μबी मुंबी बोलता है अभी तो बोलने का तरीका अलग अलग है लेकिन इसथान तो एक ही है तो वैसे Estado सेंटेद के दोना से wife आत्मा राम पांडूरंग थे सोल्डर हैसन प्लेस बीबी का मिस्र दातु है एके बाना जापान में पुस्प विन्यास का परचलित परकार है और कुछी पुड़ी लोक निर्ते का संबन्द आहंदर परदेश राज्य से है नियुआर्क अटसन नधी के तट पर बसा हुआ है उसके बाद हम बात करते हैं जील के बारे में देश के बारे में कैस्पिन सागल जील रूस तथा इरान के बीच में है और सुपिरेल जील अमरीका तथा कैनेडा के मद्धे देखे विस वेव भारत के परमुख जीलों के बारे में बताया गया है लिस्ट आप पर लिजेगा एक पार पैकाल जील सोवेश संग डल जील जम्मो कस्मिर में है बूलर जील जम्मो कस्मिर में है सांबर जील राजिस्थान में है लोग टक जील जो है आपका मड़िपूर मेven चिलका जील उरी साम में दूनाच जील महरास्ट में और मुझी ये बिल्ज नियुका सुष गता विर Satellite के पो खूर करना है पहले भब सकता हो कि यहले करेंघ साथ तो यह जणी जैने कर लीजिए देखिए तो फ्रेंड बस आज के इस वीडियो में इतना ही करता हूं आगे 92 पेज नंबर हम करते हैं अगले वीडियो में डिसकस और फ्रेंड्स अधी जानकरी के लिए वीडियो के नीचे देए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर किलिक करें इस सभी वोक का आपको मिल जाएगा महां पर आप चाहें तो वो सब वीडियो वाच कर सकते हैं अगर यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक करेंगा अपने फ्रेंड तक इस वीडियो को शेयर जरू करेंगा ठीक है शेयर करिएगा क्योंकि देखिए आप भी पढ़िए और उक भी पढ़ने का पूरा- चैन लेट पूराब होती है वो तो मैं बॉक को फार देता हूं एक पेज को निकाल करके एक तरीके से उसको अप्लाइट जो अग्जाम बोड़ाता है उसको पर रखके मा स्कान करता हूं इसलिए आपको हर एक पेज बिक्र इनिखाई देगा अगर आप देखें साइट में खुद इसकान कर रहा है कि पेज हां कुछ पेज मैंने किस्ट्राइब मंगवाए थे इसमें मैंने पार्ट 26 में डिसकस करा था इसका नाम पप्पु या था उनका नाम था तो उन्हें मुझको बारा-फंद्रा पेज भीजे थे कलिए स्कैन करके बागी बुक में पचितना लगाना इडिया तो हर एक पेज को ससे जुब बूस्ति लाया हूं उसको सकरना पड़ता और पेज की कटिंग होती है वह पेज वैसे नहीं फटते पेज़क्ति ब्लेट से गाटना पड़ता है इसके लगके काटोगे तब भी अचाना से यहां से आँगा अचाना से फट जाएगा इसके लिए से इसके लगके साइड से एक धंग से लाइन खिशनी पड़ती है और कहना कि फिंगर में भी कट बहुत बारे में डिसक्स करा था अब से मुझे तेरे पेज्ट कर लेकिन आगे कोई नहीं आया बस एक बच्छा आया जिसका मैं डिसक्स कर था पार 26 में उसका ना तो बस उम्मीद करता हूं कि क्या बता आप लोग प्लों प्रोवाइड कर राएंगे कर वाइंगे तो अच्य बात हज झार आप झाल में